जय जगन्नाथ, नमस्कार, welcome back rojawithfamilyvlog। कैसे सब बताइएगा, I hope कि आप सब अच्छे होंगे, हम सब भी बहुत बढ़िया हैं। आज आपके लिए एक सुंदर सा रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम दाल फ्राई है। ये बिल्कुल प्योर वेज है, विदाउट ऑनियन गार्लिक वाला। कैसे बनाते हैं एंड इसका प्रिपरेशन कैसे करूँगी ये सब आपको बोलने वाली हूँ। एंड बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही इजी एंड बहुत ही सिंपल सा वे में बना रही हूँ। बस जल्दी बन जाएगी, दस मिनट के अंदर ही, दस सात से दस मिनट के अंदर ही। इसको आप जिसके साथ भी खा सकते हैं, इसका टेस्ट बिल्कुल बहुत ही बढ़िया रहेगा। चलिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ले आई हूँ देखिए। यहाँ पर मैं दाल लिया हूँ, यहाँ पर मैं 100 ग्राम दाल लूँगी, 100 से 150 ग्राम दाल। तो इसको अच्छे से धो लूँगी एंड इसको ऐसे ही प्रेशर में हम एक से दो सीटी देंगे। दाल को ज़्यादा खोलने नहीं देंगे, ऐसे ही दो सीटी दे देंगे। दो यहाँ पर देखिए दाल को अच्छे से धो रही हूँ। डेढ़ सौ ग्राम दाल लिया हूँ, आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हमारा विदाउट ऑनियन गार्लिक में होगा, तो इसमें सिर्फ अदरक ऐड होगी। तो क्या क्या प्रिपरेशन कैसे करती हूँ ये बताऊंगी। होप की वीडियो अच्छा लगेगी। अच्छा लगे तो एक एक सुंदर सुंदर लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ। चैनल में नहीं हुआ तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के साथ साथ पास में जो बेल बटन है उसे प्रेस कर कर ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर मैं दाल में पानी ऐड कर रही हूँ, जितना हमको चाहिए उतना। यहाँ पर हल्दी पाउडर दे रही हूँ, यहाँ पर वन टीस्पून शक्कर दे रही हूँ एंड नमक दे रही हूँ, जितना हमको चाहिए उतनी ही। तो इसको हम मिला लेते हैं। मिलाने के बाद हम इसको एक से दो सीटी देंगे, ज़्यादा नहीं है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो सीटी देंगे। दाल को ऐसे ही कवर करके दो सीटी देते हैं, दो से तीन सीटी नहीं होगा, क्योंकि दाल ज़्यादा बॉइल्ड हो जाएगा तो दाल फ्राई का टेस्ट ही नहीं रहेगा। तो दाल को आधा बॉइल्ड करते हुए हम इसको बंद करेंगे, क्योंकि प्रेशर में जो एयर होता है वो एयर में ही दाल हमारा बॉइल्ड हो जाएगा दो सीटी के बाद। तो देखिए यहाँ पर एक सीटी होने के बाद, एक सीटी और दो सीटी होने के बाद मैं यहाँ पर एयर छोड़ रही हूँ, कहीं दाल हमारा ज़्यादा बॉइल्ड ना हो जाए। तो अभी हम गैस को ऑफ कर दिए। यहाँ पर आ, कुछ अदरक बारीक कटा हुआ अदरक एंड टमाटर एक बड़े साइज़ का एंड जो हरा मिर्ची रखा हूँ। यहाँ पर गैस में कढ़ाई बैठा दी। कढ़ाई गर्म होने के बाद यहाँ पर दे रही हूँ डालडा। यहाँ पर डालडा में वन टेबल स्पून दे रही हूँ। दाल को ऐसे ही हम बॉईल करके छोड़ेंगे, मतलब कि हाफ बॉयल। एंड देखिए डालडा हमारा गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा। चाहे तो आप तेज़पत्ता दे सकते हैं, लेकिन किसी किसी को तेज़पत्ता का फ्लेवर ही अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर ज़ीरा दे रही हूँ। ज़ीरा जब हम हमारा हो जाएगी फिर इसमें हम थोड़ा सा हींगू ऐड कर देंगे, हींग ऐड कर देंगे। हींग के बाद हम इसको इसमें ऐड करेंगे जो हरा मिर्ची है ना, दो हरा मिर्ची लिया हूँ। अगर आपको चाहिए ज़्यादा जो राग चाहिए तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। हरा मिर्ची मैं यहाँ पर दो दे दिया। हरा मिर्ची थोड़ा टाइम के लिए इसको मिला लेती हूँ। हींग की वजह से ना इसका जो स्मेल बहुत ही सुंदर सा आ रही है। तो इसको हम ऐसे मिला लेते हैं। मिलाने के बाद हम इसमें ऐड कर लेते हैं अदरक। जो अदरक को हम कूट के रखे हैं या फिर बारीक कटा हुआ अदरक जो भी आप कर सकते हैं। इसको देने के बाद इसको दो मिनट तक फ्राई करते हैं। दो मिनट जब हो जाएगा फिर इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर थोड़ा ज़्यादा देंगे, मतलब कि दो बड़े साइज़ का टमाटर दिया हूँ मैंने। तो टमाटर अभी हम दे देंगे यहाँ पर दो मिनट होने के बाद। दो मिनट से थोड़ा ज़्यादा टाइम हो ही गई। अभी हम इसमें डालते हैं जो हमारा बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को डालने के बाद इसको भी कुछ टाइम तक मिलाते हैं, मतलब कि दो तीन मिनट तक मिलाते हैं। टमाटर में थोड़ा सा नमक दे देते तो टमाटर जल्दी हो जाता है। ये मैं हर वीडियो में बोलती हूँ ताकि आप सबको जो याद रहे। तो देखिए टमाटर को मैं मिला रही हूँ। जब ये मिल जाएगी इसमें हम ऐड कर देंगे जो हाफ बॉइल्ड हुआ दाल को। तो दाल फ्राई बहुत ही इजी एंड बहुत ही सिंपल सा वे वे में बन गई है, बन, बनने वाला है। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है इस तरीके में। यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया भी दे दिया हूँ। हरा धनिया देने के बाद इसको मिला लूँगी। जब इसको अच्छे से मिला लेते हैं, अच्छे से मिलाने के बाद अभी हम इसमें दाल ऐड करने वाले हैं, जो दाल को हम बॉईल करके रखा था। तो देखिए यहाँ पर ऐड करने के बाद इसको थोड़ा टाइम के लिए छोड़ देते हैं बॉईल होने के लिए। मिला लिया है देखिए मसाला, जो मसाला के साथ मिलाने के बाद इसको थोड़ा सा बॉईल होने देते हैं। बहुत ही इजीली बन गया, दस मिनट के अंदर ही बन जाती है हमारा ये यूनिक सा रेसिपी। इसको आप पूरी के साथ, पराठा के साथ, जिसके साथ भी खा सकते हैं। अंडा कितना सुंदर दिख रही है वो भी देखिए, बहुत ही डिलीशियस बने हैं। इसको हम अभी गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आई होप कि आज का ये दाल फ्राई रेसिपी आपको अच्छा लगी है। अच्छा लगी तो लाइक comment share, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर अगला वीडियो पर, तब तक इस वीडियो को देखते रहिए एंड ट्राई करते रहिए एंड कमेंट्स करते रहिए, लाइक करते रहिए। जय Jagannath, take care all of you, tata, bye bye, have a nice day.